इसी खबर आ रही है कि E.D. ने अर्विंद केजरिवाल जी को अरेस्ट कर लिया है ये बिल्कुल साफ था जितनी भारी संख्या में पुलीस आई थी जितनी भारी संख्या में पैरा मिलिटरी फोर्स यहां पे स्केशन थे कि आज E.D. अर्विंद केजरिवाल जी को अरेस्ट करने के लिए आ रही है अर्विंद केजरिवाल का अरेस्ट भारतिय जंता पाटी की और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की एक राजनेतिक साज़िश है प्रधान मंत्री नरेंद्र मौदी जी को अगर किसी एक नेता से डर लगता है तो वो नेता अर्विंद केजरिवाल है दो साल में जब से इस केस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है दो साल में एक रुपे की भी रिकावरी ना एडी ना सीबी आई कर पाई है 500 से जादा अफसर इस केस में लगे हुए थे 1000 से जादा रेड्स हुए आम आदनी पार्टी के नेताओं के घर मंत्रियों के घर उनके ऑफिसेज में हर जगा रेड्स हुई लेकिन उसके बावजूद एक रुपेया आज तक नहीं मिला है तो आज लोकसभा का चनाव अनाउंस होने के बार अर्विंद केजरीवाल का अरेस्ट एक राजनेतिक साजिश है लेकिन मैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोती जी को कहना चाती हूँ के अर्विंद केजरीवाल सिर्फ एक इनसान नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक विचार है अगर आपको लगता है के एक अर्विंद केजरीवाल को गिरफतार करके आप इस विचार को खतम कर सकते हो तो आपको गलफ लगता है अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंतरी थे दिल्ली के मुख्यमंतरी है और दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे हमने शुरू से स्पष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विंद केजरीवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो उन्हें जेल से सरकारच चलाने से प्रोहभिट करता है उनका कोई कनविक्षन नहीं हुआ है और अर्विंद कहजरिवाल जी दिल्ली के मुक्यमंतरी है और दिल्ली के मुक्यमंतरी रहेंगे ये बिल्कुल साफ है और ये बिल्कुल स्पष्ट है इस पे कोई दो राय नहीं है अब कानूनी लडाई का क्या होगा? हम बिल्कुल सुप्रीम कोड हमने केस फाइल कर दिया है अर्विंद केजरीवाल के अरेस्ट को कोश करने का के सुप्रीम कोर्ट में फाइल कर दिया है अभी उसकी अर्जंट मेंशनिंग के लिए हमारे वकील सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं हम यह डिमांड करेंगे कि आज इगात को ही इस केस की सुनवाई हो